प्रेम से बोलिए शुरी सत्य नाराइन भगवान की जय आज कार्थिक पोनिमा के इस शुब अफसर पर रस्पान कीजिए शुरी सत्य नाराइन भगवान की कथा का उससे पहले मैं आप सभी को जानकारी देदूं कि जिस तरह से आप सभी ने कार्थिक मास महतमी की कथाएं हमारे चैनल पर लगातार सुनी है उसी तरह से आप आने वाले मार्कशीस मास मास महतमी की कथाएं और अब तक के रुके हुए भागवत कथा के आगे के अध्याई भी जरू सुनिएगा इस बार पुनिमा दो दिन मनाई जाएगी 7 नवंबर और 8 नवंबर 7 नवंबर को देव दिवाली का पर मनाई जाएगा इसे दिन उपवास भी रखा जाएगा और 8 नवंबर को चंद ग्रहन होने की कारण व्रत नहीं रखा जाएगा इसलिए जो लोग भी कार्थिक पुनिमा का उपवास रखते हैं वो हमारे चैनल पर पहले से अपलोडेट दिती और शुमूर्थ की जानकारी वाली वीडियो जरू देख लेजेगा अब रस्पान कीजे श्री सत्त नारण भगवान की कत्था का पवितर तीर्त स्थल नैमिशारंड में एक बार एकत्रित हुए आर्या वर्थ के 88,000 महश्यों ने मुनिश्रेष्ट श्री सूत जी से कहा हे मुनिवर कल्यूग में मनुश्य वेद, विधान और धर्म विरुत आचरन करते हुए पापों की गठ्री के बोज तले दबता जा रहा है इसलिए हे मुनिवर मनुश्य के कल्यान के लिए कृपा कर कोई ऐसा उपाए बताईए जिससे मनुश्य को पुर्ण लाब हो और उसके जीवन की मंगल कामनाए पूरी हो सके तब श्री सूत जी महराज कहने लगे है रिशियो आपने विश्व कल्यान के लिए बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है अब मैं उस मंगल कारी व्रत का वर्णन करूंगा जिसके संबंध में एक बार नारत जी ने भी भगवान लक्ष्मी नारेंट से पूछा था और उन्होंने नारत जी से जो कथा कही थी उसे अब आप सब भी चिंता मुक्थ होकर सुनिए नारत जी मानव के कल्यान की इच्छा से विभिन लोकों का ब्रहमण करते वे पhratवी लोक में जा पहुँचे प्रत्वी लोग में अपने अपने कर्मों के अनुसार लोगों को दुखों से पीडित देखकर नारजी बड़े परिशान हुए और मन में विचार करने लगे कि इन प्राणियों के दुख का निवारन कैसे होगा जब वह कोई उपाय ना सोच सके तब तीनों लोगों के स्वामी भगवान श्री हरी विश्नु के सामने उपस्थित हो गए वहाँ नारजी ने श्वेत पून और चार भुजाओं वाले शंक चक्र गदा और पदम से सुसजित देवों के देव भगवान विश्नु की इस्तुति करते वे कहा हे भगवान नारायन आप सर्व शक्तिमान और स्रस्थि के पालन करता है मनुष्य का मन और वानी भी आपके गुणों का वणन नहीं कर पाती आप सर्व स्रेष्ट और सर्वो परी हैं आपका कोई आधी मध्य और अंत नहीं है मैं आपको नमस्कार करता हूँ इस प्रकार नाराज जी द्वारा इस्तुति किये जाने पर भगवान विश्टुम मुस्कराय और कहने लगे हे मुनीवर करपा करके निसंकोच होकर अपने आने का कारण बताईए तब नाराज जी कहने लगे प्रत्वी लोग पर जन्म लेने वाले मनुष्य अपने अपने कर्मों के नुसार विभन योनियों में रहते हुए अनेक दुखों से पीडित हो रहे हैं हे त्रिलो की नाथ मुछवर क्रिपा करके कोई ऐसा उपाय बताईए जिससे उनका दुख नस्ठ हो सके और वे सुक संपती का भोग करते वे अन्त समय में मोक्ष को प्राप्त कर सके तब स्रस्टी के पालनहार भगवान श्री हरी कहने लगे हे नारद मुनी अब मैं ऐसे व्रत का वर्णन करने जा रहा हूँ जिसे करने से विश्व के सभी इस्तिरी पुरुषों को पापों से मुक्ति मिल पाएगी निर्धनता नस्ठ होने से मनुष्य सुक संपती के समुद्र में तैरता हुआ आनंद पूर्वक जीवन यापन करेगा श्री सत्य नाराइन भगवान का वरत करने से और कथा सुनने से उनकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी कल्यूग में मुक्ष प्राप्ती का एक मात्र यही उपाए है नारत जी ने जब वरत के लिए विदी-विधान की जानकारी चाहिए तो भगवान श्री हरी कहने लगे मनसा, वाचा, कर्मना, शुद्ध होकर मनुष्य भक्ती एवं शुरद्धा भाव से किसी भी दिन यह वरत कर सकता है नैवे द्यादी भक्ति भाव से अर्पित कर ब्रहमनों को भोजन कराकर दक्षिना देनी चाहिए इस प्रकार सत्य नारेन भगवान की आराधना करने से व्यक्ति के सभी कस्टों से मुक्ती मिल जाती है दन संपन और सुखी होकर आनंद पूर्वक वे जीवन व्यतीत करता है श्री सूत जी महराज आगे कहने लगे हे रिश्यो मुनियो अब मैं आपको उस निर्धन ब्रहमन की कथा सुनाने जा रहा हूँ जिसने श्री सत्य नारेन भगवान का सबसे पहले व्रत किया श्री सत्य नारेन भगवान का अवरत करने से उस ब्रहमन की निर्धनता दूर होने के साथ साथ उसके सभी कस्ट भी दूर हो गए प्राचीन काल में वैं निर्धन ब्रहमन देवों की प्रे नगरी काशी में रहा करता था बिक्षा मांकर वे किसी तरह अपना जीवन यापन कर रहा था ब्राहमन की दुर्दशा देखकर ब्राहमनों से प्रेम करने वाले श्री सत्यनारैन भगवान ने एक दिन बुड़े व्यक्ति के रूप में उसके पास जाकर बड़े आदर सम्मान से उससे पूछा हे ब्राहमन देता तुम इस तरह घरगर बिक्षा मांकर अनेक कस्टों को सहन करते वे कैसे जीवन यापन कर रहे हो दरिद्र ब्राहमन कहने लगा हे मित्र मुझे आये का कोई भी साधन प्राप्त नहीं है इसी वज़े से मैं बिक्षा मांकर जीवन यापन करता हूँ अगर आप मेरी निर्धनता दूर करने का कोई उपाय जानते हो तो मुझे अवश्य बताईए निर्धन ब्राहमन की बास सुनकर बुड़े व्यक्ति ने कहा हे मित्र श्री सत्यनारान भगवान की पूजा आराधना करने से तुम्हारी सभी मनुकामनाई पूरी हो जाएंगी और तुम्हारे घर में धनसंपति की वर्षा होने लगेगी ब्राहमन को व्रत करने की विधी बताकर सत्यनारान भगवान वहां से आगे की ओर चल दिये और कुछ दूर जाकर अंतर ध्यान हो गए निर्धन ब्राहमन ने बुड़े व्यक्ति द्वारा बताये गए व्रत को करने का निश्य कर लिया उस रात उसे नीद नहीं आई वह व्रत करने के बारे में ही सोचता रहा और रात भर श्री सत्यनारान भगवान का ध्यान करता रहा प्रातहकाल उठकर सत्यनारायन भगवान का व्रत करने का निश्य करता हुआ निर्धन ब्राहमन भिक्षा मांगने के लिए निकल पड़ा उस दिन ब्राहमन को भिक्षा में बहुत सारा धन मिल गया और घर लोटकर उसने आसपास के लोगों के साथ श्री सत्ति नारायन भगवान की पूजा करकर उन्हें वरत कथा सुनाने के बाद सभी को प्रसाद दे कर स्वेम भी प्रसाद ग्रहन किया और इस प्रकार कुछ ही दिनों में ब्रहमर की निर्धनता दूर हो गई उसके घर में धन धानने की वर्षा होने लगी अब तो ब्रहमर ने हर महिने श्री सत्ति नारायन का वरत करने का निश्य कर लिया हे श्रेस्ट मुनियों अब मैं आपको उन लोगों की भी कथा सुनाता हूँ जिन्होंने उस प्रहमण से श्री सत्यनारेण भगवान की व्रत कथा सुनकर यह व्रत किया और उनके सभी कस्ट दूर हुए धन संपत्ति से संपन उस प्रहमण ने हर महा नेमित रूप से व्रत करते हुए जब अगले महिने श्री सत्यनारेण भगवान का व्रत किया तो उस बहुत से बंधु बांदव और मित्र सम्मिलित हुए। उसी समय जंगल से लकडिया काट कर लाने वाला एक बूढ़ा लकड़ारा वहां से गुजरा। उसे बड़ी तेज प्यास लग रही थी। इसलिए जल पीने की इच्छा से बूढ़े लकड़ारे ने लकडियों के गठ इस सभी जिंगल से दिटांप इस समय किस का पूजन कर रही हैं इस्वहरत को करने से क्या लाब होता है किरपा करके बुझे सब बातें बताईएं। बिढ़े लकड़ारय की सुचा कि आज लकडियां बेचने से जो धन मिलेगा उश्षा से मैं श्री सत्यनारण भगवान की पूजा करूंगा ऐसा विचार करने से उस दिन लकड़ारे को लकड़ियों के अधिक रुपए मिले तब लकड़ारे ने उन रुपएयों से केले घी दूद दही गेहुं का आटा और शक्कर खरीदा घर लोटकर लकड़ारे ने देवों की प्रे काशिन अगरी में श्री सत्यनारण भगवान की पूजा की उस पूजा में उसके परिवार के और आस्पात के लोग भी संमिलित हुए श्री सुकों को भोग कर वहलकडारा अंत में व्यकुंट धाम को चला गया श्री सूत जी बोले हे रिश्यों मुनियों अब मैं आपको आगे की कथा सुनाता हूं प्राचियन समय में कनकपुर में उलका मुख नाम का एक बुद्धीमान और सत्यवादी राजा राज्य करता था वहर ठोणोपति पतनी हर महीने का व्रत किया करते थे ख्रैसरे कि outtaęp संपत्ती के भंडारे में रहता थे उनकी सारी प्रजा बहुत आनंद से जिवन्यापन पर रही थी एक बार राजा औ जानी बहुत से लोगों के साथ जब भत्र शीला नदी के इनारे श्री सरी नारे भगवान की पूजा कर रहे थे, तब नदी के किनारे एक बड़ी सी नौका आकर ठहरी, उस नौका में एक धनी व्यापारी यात्रा कर रहा था, वे बहुत सा धन कमा कर अपने नगर लोट रहा था, उसका सारा धन उस नाव में ही रखा हुआ था, नाव से उतर कर व्यापारी राजा के पास पहुचा, राजा को पूजा करता देखकर उसने पूछा, फिराजन आप इन सब लोगों के साथ मिलकर किसकी पूजा कर रहे हैं, इस पूजा को करने से क्या लाब होता है, तब राजा ने उसे भगवान सत्यनारैन की महिमा और उसके व्रत का लाब बताया, सत्यनारायन भगवान का ध्यान करते वे व्यापारी ने प्रसाद ग्रहन किया और वापस लोटकर अपनी पत्नी लीलावती से कहा हमारी कोई संतान नहीं है कनकपुर के राजा उलका मुख ने मुझे बताया है कि श्री सत्यनारायन भगवान का व्रत करने और उनकी कथा सुनन के कुछ समय बाद ही उसकी पत्नी लीलावती कर्पवती हो गई नवे महिने में उसने एक सुन्दर कन्या को ज़न्म दिया व्यापारी ने पुत्री के जन्म पर बहुत खुशिया मनाई लेकिन सत्यनारण भगवान का व्रत नहीं किया जब उसकी पत्नी लिलावती ने अपने पती से श्री सत्यनारण भगवान का व्रत करने के लिए कहा तो वह बोला अभी जल्दी क्या है मैं इधर व्यापार में बहुत व्यस्त हूं जब हमारी बेटी बड़ी हो जाएगी और इसका व्यवाह करूंगा तब मैं अवश्य ही भगवान सत्यनारण का व्रत करूंगा पती के वचन सुनकर लिलावती चुप हो गई इधर व्यापारी की कन्या कलावती शुक्ल पक्ष के चन्रमा की तरह तेजी से बड़ी होने लगी इस प्रकार सोलह की चिंता होने लगी व्यापारी ने कलावती के लिए सुयोग वर ढूनने के लिए अपने सेवकों को दूर दूर के नगरों में भेज दिया व्यापारी के सेवक कंचनपुर नाम के एक नगर में जा पहुंचे उस नगर में उन्होंने एक वनिक पुत्र को देखा वनिक का विवाह धूंग धाम से उसके साथ कर दिया दहेज में उसने वडिक पुत्र को बहुत सार धन भी दिया कलावती का विवहा भी हो गया लेकिन व्यापारी ने श्री सत्य नारायन भग्वान का व्रत नहीं किया तब लीलावती ने फिरसे अपने पती से कहा है नात आपने के साथ व्यापार करने के लिए जा रहा हूं व्यापार से लोटने पर श्री सत्य नारण भगवान का व्रत और पूजा अवश्य करूंगा ऐसा कहकर व्यापारी ने कई रतनिसारपुर में पहुँचकर व्यापार करने लगा, एक दिन कुछ चोर महल में चोरी करकर भाग रहे थे, सैनिक उनका पीछा कर रहे थे, भागते हुए चोरों ने सैनिकों से बचने के लिए चोरी का सारा धन व्यापारी की नावों में छुपा दिया, खाली हाथ चोर अराम से भाग गए, चोरों का पीछा करते वे सैनिक व्यापारी के पास पहुचे, उन्होंने व्यापारी की नावों की तलाशी ली, तो उन्हें राजा का चोरी किया गया सारा धन भी मिल गया, तब सैनिक व्यापारी और उसके दमाद को बंदी बना कर राज तूट पड़ा उसके घर में चोरी हो गई और घर में खाने के लिए भी अनाज नहीं बचा भूख प्यास से व्याकुल होकर व्यापारी की बेटी कलावती एक प्रहमण के घर गई उस प्रहमण के घर में श्री सत्तिनारण भगवान की पूजा हो रही थी तब उसने भी वहा लीलावती ने अपने परिवार और आसपास के लोगों के साथ मिलकर श्री सत्तिनारण भगवान की पूजा की पूजा करने के बाद सब को प्रसाद बाठ कर स्वेंभी प्रसाद ग्रहन किया लीलावती ने अपने पती और दमाद के घर लोटाने की मनुकामना से श्री सत्त चंद्रकेतु को सपने में दर्शन दे कर कहा हे राजन व्यापारी और उसका दमाद बिल्कुल निर्दोश हैं सुभा उठते ही उन दोनों को आजात कर दो उन दोनों का सारा धन भी वापस लोटा देना अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारा सारा वैभवनस्ट क उसके दमाद को छोड़ देने के लिए कहा और तब राजा चंद्रकेतु ने तुरंट उस व्यापारी और उसके दमाद को छोड़ दिया और उनका सारा धन भी वापस कर दिया इस प्रकार श्री सत्य Naraan भगवान के क्रपा से व्यापारी और उसका दमाद दोनों खुशी- इपने नगर की ओर चल दिये तब श्री सूत जी महराज आगे कहने लगे उस व्यापारी ने अपने दमाद के साथ शुब महुट में नावों द्वारा रत्नसारपुर से प्रस्थान किया लंबी यात्रा करने के बाद व्यापारी ने एक नगर के किनारे नावों को रोक कर भ वनिक तेरी नावों में क्या समान रखा हुआ है व्यापारी ने मन ही मन सोचा कि यह साथू अवशी कुछ मांगने की इच्छा से सामान के बारे में पूछ रहा है यह सोचकर व्यापारी ने जूट बोल दिया है साथू माराज मेरी नावों में तो बेल और पत्ते भरे हु अंतरध्यान हो गए व्यापारी साधू को खाली हाथ लोटा कर बड़ा प्रसंद हुआ लेकिन जब व्यापारी ने अपनी नावों में धन की जगह बेल और पत्ते भरे वे देखे तो वह जोर-जोर से रोने लगा मन ही मन अपनी जूट पोलने पर पश्चाता भी करने लगा रोते रोते व्यापारी बेहोश हो गया कुछ देर बाद जब उसे होश आया तो वह फिर विलाप करने लगा तब उसके दामाद ने कहा यह सब साधू के श्राप के कारण हुआ है इसलिए वही साधू इस विपत्ति से छुटकारा दिला सकते हैं दामाद की बाद सुनकर व्यापारी साधू की तलाश में चल पड़ा कुछ देर ढूनने पर सत्य नारण भगवान मिल गए व्यापारी ने साधू रूप धारी सत्य नारण भगवान के चर्णों में गिर कर जूट पोलने के लिए शमा मागी तब सत्य नारण भगवान बो हैं सभी की मनोकामनाईं पूरी करते हैं मेरी इस कल्ती को शमा कर दीजिए मैं सदा आपका व्रत और पूजा किया करूंगा आप मुझ पर किर्पा कीजिए व्यापारी की शमयाशना सुनकर साधव माराज ने उसे शमा कर दिया उसी समय व्यापारि की नाववें भेल पत्थे धन धान में परिवर्दित उ गए व्यापारी ने अपने सेवकों के साथ अगले दिन श्री सत्थी नारहन का वुरत करके उनकी यह पूजा की सब को प्रसाद बाट करcolla भी प्रसाद ग्रहन किया उसके बाद व्यापारी ने अपने नगर की और प्रस्थान किया अपने नगर में पहुंचकर व्यापारी ने एक सेवक को अपने घर भेजा सेवक ने उसके घर पहुंचकर उसकी पत्मी लिलावती को उनके आने की सूचना दी उस समय लिलावती और कलावती से कहा कि बेटा मैं नदी के किनारी जा रही हूं तु घर का काम पूरा करके आ जाना यह करकर लीलावती नदी के ओर चल पड़ी परंतु कलावती पती से मिलने की खुशी में प्रसाद ग्रहन किये बिना ही घर से निकल कर नदी किनारी जा पहुंची उसके प्रसाद ना करने के कारण सत्यनारण भगवान क्रोधित हो उठे उन्होंने व्यापारी की नावों को नदी में डुबा दिया अपने पती को वहां पर ना देखकर कलावती जोर-जोर से रोने लगी तब व्यापारी ने कहा यहे पुत्री आवश्य ही तुझ से कोई भूल हुई है उस अवश्य शमा कर देना तब ही आकाश बाणी हुई हे बनिक पुत्र तेरी कन्या मेरा प्रसाद ग्रहन किये बिना ही चली आई अगर अब घर पहुंचकर तेरी कन्या प्रसाद ग्रहन करके वापस आ जाए तो उसे पती के दर्शन हो पाएंगे और दूबी हुई नावें भ से बाहर निकल आया घर लोटकर व्यापारी ने अपने परिवार और बंदू बांधवों के साथ मिलकर विदी विधान से श्री सत्य नारायन भगवान की पूजा की उनकी सभी मनुकामनाई पूरी हुई और वह आनंद पूर्वक जीवन यापन करते वे अंत में से रहती थी राजा तुंग द्वज अपनी प्रजा के सुख दुख का बहुत ही ध्यान रखता था लेकिन एक बार उसने भी सत्य नारायन भगवान का प्रसाद ग्रहन नहीं किया तब सभी को चिंताओं से मुक्त करके धनसंपति से भंडार भरकर प्राणियों को जीवन के सभी सुख देने वाले श्री सत्य नारायन भगवान ने राजा को प्रसाद ग्रहन ना करने का एक तंड दिया एक दिन राजा तुंग द्वज जंगल में हिंसक पशों का शिकार करने निकला हुआ था तेजी से घोड़ा दोड़ा कर शिकार का पीछा करते वे वे अपने सै चरवाहे श्री सत्य नारायन भगवान की पूजा कर रहे थे राजा ने उनके पास से गुजरते वे श्री सत्य नारायन भगवान को नमस्कार नहीं किया चरवाहों ने राजा को पूजा के बाद प्रसाद दिया तो राजा ने उन्हें छोटे लोग समझ कर प्रसाद भी ग कोप से राजा निर्धन हो गया था तब राज जोतिशी ने राजा से कहा हे महराज आप से अवशी ही कोई भूल हुई है अगर आप उस भूल का प्रैशित करने तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा राजा को तुरंत अपनी भूल का इसमरण हो आया अथा मंदिर में जाकर राजा ने श्री सत्य नारण भगवान से शमा मांगी और उनकी पूजा की पूजा के बाद प्रसाद ग्रहन करने से श्री सत्य नारण भगवान की कृपासी चमतकार हो गया राजा का खोया हुआ वैभव पुनह लोटाया श्री सत्य नारण भगवान की कृपासे जीवन के सबी सुखों को भोग कर अंत में राजा तंगुद्वज वैकुंठ धाम को गया और मोक्ष को प्राप्त किया श्री सत्य नारण भगवान के व्रत पूजन को जो भी मनुश्य करता है उसके सभी दुख सभी चिंताएं नस्ठ हो जाती हैं उनके घर में धंधान के भंडारे भ रहते हैं नीस संथान ओं को संतान की प्राप्ति होती हैं और सभी मनुकामनाओं को प्राप्त कर अंत में मोक्ष को प्राप्त कर सीधे व्यकुंठ धाम को जाता है शरी सूत जी महराज आगे कहने लग English हेश्रेष्ट मुनियों, श्री सत्यनारन भगवान के व्रत को पूर्व जनम में जिन लोगों ने किया है उन्हें दूसरे जनम में सभी तरह से सुख प्राप्थ हुए, व्रत शतानन ब्राहमन ने पूर्व जनम में सत्यनारन भगवान का विधी पूरवक व्रत किया तो दू उसरे जनम में सुदामा के रूप में भगवान की पूजा करते वे अंत में मुक्ष को प्राप्त हुए उलका मुख नाम के राजा ने अगले जनम में राजा दश्रत के रूप में मुक्ष को प्राप्त किया उन्होंने बताया कि व्यापारी ने अगले जनम में अपने पुत पार्ट करते वे वैकुट धाम को गई हे रिशियों मुनियों श्री सत्य नारायन भगवान का व्रत और पूजन मनुश्य को सभी चिंताओं से मुक्त करता है धन संपत्ति के भंडार भरकर अंत में जन्म जन्मांतर के चक्रिवियों से मुक्ति दिलाकर मोक्ष प्रदान करता है यह ती सत्य नारायन भगवान की कथा बोलो सत्य नारायन भगवान की जय आप सभी को आज की यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा